Hi friends, welcome to Kamla's kitchen. तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं पोहे का और मूंगफली का बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सा नाश्ता, जो सबको काफ़ी पसंद आने वाला है, खास करके बच्चों के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मूंगफली को ड्राई रोस्ट कर लेना है। इस तरीके से मैं यहाँ पे गैस का फ्लेम कम करके और मूंगफली को थोड़ा थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। जब तक रोस्ट करना है, जब तक इसका जो छिलका है वो उतरने ना लग जाए, तब तक हमें इसको रोस्ट कर लेना है। तो अगर टाइम बताऊँ तो आपको दो से तीन मिनट में ये अच्छे तरीके से रोस्ट हो जाती है। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा सा कलर भी आ चुका है और मैं स्पेचुला से इसको दबाते जा रही हूँ तो इसका छिलका है वो भी अलग हो रहा है। अब हमें मूंगफली को ठंडा होने देना है और उसके बाद में मैंने एक कटोरी पोहा लिया है और पोहे को भी हमें यहाँ पे अच्छे से ड्राई रोस्ट ही करना है। फ्रेंड्स, ये नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और आप इसको स्टोर करके रख सकते हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है एयर टाइट कंटेनर में डाल के और बहुत ही अच्छी हमारी यहाँ पे Breakfast बन के तैयार हो जाता है, जो बच्चों को तो बहुत पसंद आता है। तो बस हमने यहाँ पे पोहों को भी अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लिया है, बिना घी के ये नाश्ता बन के तैयार होने वाला है। फ्रेंड्स, पोहे हम अच्छे तरीके से फ्राई हो चुके हैं, ड्राई रोस्ट हो चुके हैं और थोड़ा हल्का सा कलर भी चेंज हो चुका है। पोहों को भी अलग बर्तन में निकाल लेते हैं। अब बारी आती है गुड़ की। तो फ्रेंड्स, सर्दियों के मौसम में गुड़ का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल होता है। तो हमने यहाँ पे गुड़ डाल के और गुड़ में आ, मतलब तीन से चार छोटी वाली चम्मच के करीब पानी डाल के और गुड़ को अच्छे तरीके से मेल्ट कर लेना है। ये देखिए, इस तरीके से गुड़ को अच्छे तरीके से मेल्ट करना है ताकि गुड़ है वो हमारा पकाना है। जैसे हम मतलब वो गज्जक मूंगफली की चिक्की वगैरह बनाते हैं ना, बिल्कुल वही प्रोसेस रहेगी। तो गुड़ को हमें पकाना है जब तक कि गुड़ है वो, आप चेक करने का सिर्फ यही तरीका है कि आप इसको ठंडे पानी में डाल के देख लीजिए, अगर टूटता है तो परफेक्ट है, वरना थोड़ा सा और पका लीजिए। इसमें मैंने मूंगफली का छिलका उतार के उसको मैंने थोड़ा सा या तो फिर मिक्सी में चला लीजिए या फिर ग्राइंडर जार के अंदर अच्छे से करके या फिर कूट लीजिए ऐसे ही। और इसी के साथ मैंने नारियल का बुरादा भी डाल दिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है। गैस का फ्लेम यहाँ पे बिल्कुल ही हमें लो कर लेना है, लो फ्लेम पे हमें बनाना है ये। तो बस अब हमने यहाँ पे मूंगफली को और नारियल के बुरादे को अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है। इसके अंदर मैंने नारियल के बुरादे के साथ मैंने इलायची पाउडर को भी पीस लिया था ताकि उसका फ्लेवर हो जाए पूरे नाश्ते में। तो ये देखिए बहुत अच्छा इसको अच्छे तरीके से पकने देते हैं और गैस का फ्लेम यहाँ पे कम ही रखेंगे। अब हमें इसको थोड़ा सा और चलाना है और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छे तरीके से मिक्स भी हो चुका है हमारा मिश्रण है वो। और अब बारी आती है इसके अंदर पोहे डालने की। तो पोहे हमारे रोस्ट किए हुए हैं, पोहे डाल देंगे और कर देंगे इसको भी फटाफट तरीके से मिक्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही चटपट, बहुत ही चटपटा सा और बहुत ही शानदार सा, चाहो तो आप इसके लड्डू भी बना सकते हो। अगर आपको लड्डू बनाते हैं, बनाने हैं तो आपको इसको गरम गरम को ही अच्छे तरीके से लड्डू बनाने हैं, जैसे गुनगुना सा हो ना तो लड्डू बांध लेने हैं। अगर आपको बर्फ़ी बनानी है तो भी आप इसको थोड़ा सा गुनगुना सा ही सेट कर लीजिए। लेकिन मैं यहाँ पे इसके बिल, बिल्कुल इसको खुला ही रखूँगी, इसमें न ही बर्फ़ी बनाऊँगी, न लड्डू बनाऊँगी, बस ऐसे ही ताकि बच्चों को बहुत पसंद आए। तो ये देखिए हमने यहाँ पे कुछ देर बाद में हमारा मिश्रण है कुछ इस तरीके से हो चुका और बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सा Breakfast कुरकुरा सा बन के तैयार हो चुका है। फ्रेंड्स, खाने में बहुत टेस्टी बना है और बनाने में बहुत आसान है, बिल्कुल खिला खिला हमारा नाश्ता बन के तैयार हुआ है। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आने वाली हर वीडियो का एक नोटिफिकेशन मिल जाए। और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। और आप भी अपने बच्चों को ये नाश्ता ज़रूर बना के देना, वो इसको बहुत ही चाव से खाएंगे क्योंकि उन बच्चों को बहुत पसंद होती है ऐसी चीज़ें, कुरकुरी चीज़ें। तो बस इसको आप घर पे रख लीजिए बना के, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो ओके फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक।